गुद मॉर्निंग हुरीवान तर अपलाला पूर्चा चाप्टर सुरू करेचा है अपन पहला चाप्टर बागितला हता हेरेडिटे एंड इवलूशन तर आज काहितरी नवीन मनून कि अपला जो हा क्लास हसिल तला अपन हिंदी मदून करने सा प्रयतना करूं तो हमें हमारे सेकंड टॉपिक को स्टार्ट करना है जिसका नाम है लाइफ प्रोसेसेस इन लिविंग और्गेनिजम पार्ट और्गेनिजम पार्ट फर्स्ट ऐसे दो तरह के पार्ट से दो पार्ट से हमारे लिए और्गेनिजम के अंदर कितनी तरह की लाइफ प्रोसेसेस ऑपरेट की जाती है उन सब के बारे में हमें पढ़ना है और इसमें से पार्ट फर्स्ट जो है हमारा सेकंड टॉपिक सेकंड चाप्टर जो है दिया गया है तो इसके बारे में हम आज डिसकस करेंगे पहले इससे पहले कि हमें इस चाप्टर में जाना है उसके पहले पिछले साल के आधार पर कुछ सवाल पूछे गया है केंगे हमारे किताब में can you recall कहे कर बताया गया है तो वहां पूछा गया है कि पहला सवाल की तरह से फूड स्टप्स जो हते हैं उन में जो न्यूट्रियंट्स होते हैं किस तरह से हमारे बॉड़ी को यूजफूल होते है तो हमें बताना है कि कैसे क्या होता है एक्चुली उस food stuff से जो nutrients हमें मिलते हैं उनका क्या use है हमारे body में for example हम बात करते हैं for example मान लीजे हमने carbohydrate के form में कोई food कंजुम किया हो okay carbohydrate कंजुम किया हो हम देखते हैं कि normally commonly क्या होता है कि हमारा जो digestive tract है और digestive system है उसमें इसका जो है digestion complete होता है up to the small intestine तो वहाँ जब digestion complete होगा तो क्या होगा वहाँ पर क्या बनेगा तो वहाँ पर जो यह complex polysaccharide है इसका conversion होगा monosaccharide में यानि की monomer में जो की glucose है तो glucose act as a nutrient यहाँ पर glucose क्या बुलकर act होगा यहाँ पर nutrient as a nutrient काम करेगा और glucose से यहनि की इस nutrient से हम क्या करेंगे हमारे body में जो processes होते हैं like हमारे पास cellular respiration है cellular respiration respiration हमारे पास दो तरह का होता है पहला तो होगा external respiration जिसे हम body respiration कहेंगे जिसमें हम oxygen जो है surrounding से uptake करेंगे और उसी तरह से जो जैसे हमने oxygen लिया उसी तरह से CO2 को जो है उसी यानि कि हम respiratory system सी यानि कि nostrils या mouth के through CO2 को release कर देंगे atmosphere यानि कि simply हम कहें respiration is of two type external respiration in which inhalation of O2 and exhalation of CO2 is occur and second type of respiration is cellular respiration or internal respiration we can say so उसमें क्या होता है कि जो हम in the form of carbohydrate जो food कंजुम किया था हमने उससे जो glucose molecules मिलेंगे यानि कि nutrients मिल रहे हैं उनको उनको oxidize करके यानि कि उनसे हम क्या produce करते हैं with the help of cellular respiration ATPs produce करते हैं यानि कि energy produce करते हैं तो इस तरह से food stuff यानि कि food जो हम कंजुम कर रहे हैं उसका और उसके अंदर जो nutrients से उनका यूज जो है इस तरह से हमारे body के लिए होता है तो इसके बाद जो second question पूछा गया है what is the importance of balanced diet तो balanced diet क्यों चाहिए तो हम जानते हैं कि हम कोई भी चीज अगर limit के ऊपर खा लेते limit से ज्यादा consume कर लेंगे तो उसका side effect दिखेगा हमारे लिए उसका adverse effect दिखना जा दिखना शुरू हो जाएगा यानि कि हम कहेंगे कोई भी food for example हमने मान लीजे हमने lipids ज्यादा खा लिए यानि कि cholesterol containing highly cholesterol containing food अगर हम कंजूम करेंगे मान लीजे हम meat ज्यादा खा रहे है कि regularly हम meat खाते है और वह ज्यादा से ज्यादा हमारे limit से ज्यादा खा रहे है तो होगा क्या उसका cholesterol जो है उसके अंदर से जो cholesterol बाहर आएगा तो ओ जो cholesterol है वो accumulate होगा हमारे body में उसका जो है storage होगा इस तरह से बहुत सारे adverse effect है मान लो हमने glucose ज्यादा खा लिया तो sugar level बढ़ने का chance भी हमारे लिए होता है तो हमारे body को healthy रखने के लिए हम कहेंगे balanced diet का बहुत जरूरी होता है तो हम जो कोई जो कुछ भी food कंजूम करेंगे वह हमेशा limited amount में balanced amount में ही कंजूम करना चाहिए अगला सवाल जो है which which different functions are performed by our muscles तो body के अंदर जैसे कि हमें पता है muscles होते है muscles जो है हमने में देखा ताकि तीन तरह के muscles human body में पाए जाते हैं कौन से कौन से ओ है smooth muscles smooth muscles एक second type जो है हम कहेंगे cardiac muscles होते है cardiac muscles और third type जो होते है skeletal muscles तो इन तीनो टाइप में हर तरह के muscles कोई न कोई function operate करते हैं like उनके पास जो capacity होते हैं किस तरह की capacity यानि की contraction muscles क्या कर सकते है contraction P कर सकते हैं और उनके पास यह भी ability होते है relaxation भी ओ कर लेते हैं तो इसकी मदद से इसके help से ओ क्या करेंगे smooth muscles contraction and relaxation की मदद से for example यह होते कहां है तो यह blood vessels में पाया जाते है blood vessels के muscles intestines के muscles तो वहाँ पर यह contraction and relaxation की help से क्या करेंगे उसके अंदर जो भी nutrient या जो भी substance flow कर रहा है तो उसको easily flow करने में help करेंगे यहाँ पर second type के जो है cardiac muscles यानि यह relates करता है रिलेट करता है heart से any heart muscles तो हमें पता है heart muscles क्या करते हैं तो pumping करेंगे यानि हम जो heart beating होती है विद्ध हैंप contraction relaxation की help से pumping किया जाता है blood का pumping of blood cardiac muscles हमारे beating यानि heart beats जो होते है 72 time per minute जब हमारा heart धड़कता है वहाँ पर beats होते है तो उस समय होता क्या है actually तो हमारा blood जो है body को supply किया जाता है यह function है इस type के muscles का तो skeletal muscles भी होते हैं skeletal muscles यानि हमारे शरीर को हमारे body को जो है movement करने में help करेंगे तो हम कहेंगे they helps in a movement of body इस तरह से हम देख रहे है कि तीनों तरह के muscles हमारे यहां कुछ ना कुछ जो importance कहेंगे important functions जो है operate कर रहे है तो यह है हमारा तीसरा तीसरा जवाब यानि की तीसरे सवाल का जवाब तो muscles का role हमारे body में क्या होता है simply हम कह सकते movement of our body and pumping of blood as well as many type of contraction and relaxation type of movements so this is the third question now what is the importance of digestive juices तो जो अमारा fourth question यहां पर पूचा गया है digestive juices जो होते है digestive juices यानि enzymes produce किये जाते है juices अमारे digestive system digestive system में क्या होता है कि हम देखते हैं हमारे mouth से जो है food हम consume करेंगे यह जो food है हम consume करेंगे through the mouth and वहां पर mouth में एक तरह का substance होता है sticky substance जिसे हम कहेंगे saliva saliva content salivary उसे कहेंगे salivary amylase kind of enzyme यह क्या होता है एक तरह का enzyme है जो हमारे food को mouth से लिएकर ही digest करना शुरू कर देता है तो हमारा digestion शुरू हो जाता है यहीं से mouth से तो ऐसा enzyme जो की food को breakdown करने में help कर रहा है तो उसी तरह से जब वो आगे जाएगा food जो की partially breakdown है यहां पर mouth में हम उसे chaving की help से क्या करते है उसे बारिक टुकडों में बाट देते हैं फिर उसका flow होता है with the help of isophagus में जाएगा फिर जाएगा हमारे stomach में जाएगा फिर जाएगा वो small intestine में तो इस तरह से जब वो transfer होता जाएगा transport होता जाएगा उसका तब क्या होगा उसका digestion जारी रहेगा digestion होते समय कुछ digestive juices produce के जाते बाई organs like liver है हमारे पास pancreas है pancreas है तो लिवर क्या करेगा बाइल juices produce करेगा जो digestion में मदद करेंगे help करेंगे ओके यह भी मदद करने help करने वाले है और यह pancreas जो है enzymes produce करेंगे like trypsin pepsin type के यह भी हमारे लिए useful है during the process of digestion तो किसी तरह का भी food हो चाहे वो lipids का हो या यानि हम कहेंगे fat हो या हो protein हो या तो फिर वो carbohydrate हो तीनों तरह के food substance को digest करने में इन सारे enzymes का जो है यहां पर रोल होता है तो digestive juices का यह function है during the process of digestion नेक्स्ट जो question है which system is involved in the removal of waste material यानि कि पूछा गया है कि हमारे body के अंदर कौन सी system होती है जो हमारे body से waste को remove करने में help करेगी waste material जो है हमने में पिछले साल पढ़ा था कि यूरिया के form में होता है यूरिक के यूरिक acid के form में भी produce किया जाता है या तो फिर ammonia के form में भी उसका production हो जाता है तो यह जो blood में mix किये गए है यह कहां कहां पर मिलेंगे हमको हमारे blood में मिलेंगे blood में जो यह सारे के सारे waste product होंगे तो फिर हम जाहिर से बात है वह हमारे body के लिए harmful effects बताएंगे वहां पर harmful effects दिखेंगे तो हमारे पास जो है excretory system होती है आपको पता है excretory system जिसमे pair of kidneys होते हैं जो क्या करेंगे blood को blood containing blood containing these three kind of waste material इनको filter करेंगे kidneys क्या करेंगे इनको filter करेंगे filter करने के बाद जो pure blood है उसको वापस है हमारे blood यानि की circulatory system में वापस बेश देंगे और जो waste है उसे हम urination के through बाहर के और निकाल देंगे यानि की removal of waste material is done by the system of excretory system that system is called excretory system excret the waste product and कोन होते है तो वो kidneys है जो की हमारे लिए filtration का काम करते हैं हमारे blood के filtration का का काम kidneys जो है पूरा कर देगी इसके बाद में आपने अपना अगला सवाल जो है वो पूछा गया है कि यह circulatory system जो होती है किस तरह से हमारे body में useful है during the production of energy तो क्या circulatory system का कोई relation है energy production से तो इस बात का भी हमें जवाब देना है तो हमको पता है कि circulatory circulatory system circulatory system के बारे में हमने भी पढ़ा था कि इसमें कौन-कौन होते है तो पहले तो बात आएगे यहां पर हर्ट की उसके पार्ट जो है अगर हम इन सर्कुलेटरी सिस्टीम का अगर कोई पार्ट पढ़ेंगे तो हर्ट आएगे उसमार हर्ट आएगा फिर आएंगे हमारे blood vessels को के blood vessels में arteries उसके बाद में आएंगे capillaries और आएंगे veins ओके और blood vessel में जो fluid part होता है वो blood है तो यह यह तीन जो है कंपा एक पार्ट ओफ सर्कुलेटरी सिस्टीम हम कहेंगे इनको तो इनकी help से अब क्या होता है आपको पता है कि हमने यहां डाइजेशन देखा है मान लीजिए यहां डाइजेशन कंप्लीट हुआ यह कहां पर small intestine में और बन गया glucose ओके तो glucose कहां जाता है हमको पता है कि ओ तो जाएगा पहले blood vessel में यह रहा blood vessel तो यहां glucose dump कर दिया गया यहां पर glucose आ गया तो यह glucose जो है अब हमको पता है कि blood में sugar बढ़ गया ओ क्या करेगा कि blood का circulation continuously होता रहता है तो circulation यानि कोई भी substance with the help of this blood one place to another place तक उसको transfer करना यहीं तो यही मतलब होता है circulation का circulate किया जाता है किसी substance को तो हर्ट पहले तो हर्ट जो है blood को pump करेगा उसमें जो भी nutrients पढ़े हुए होंगे यानि कि वहां क्या क्या हो सकता है मान लेजिए हमने glucose की जगह हमने proteins भी खाये है तो उससे amino acids जो बनेंगे ओ भी यहां होंगे हमने suppose कि यह हमने fat consume किया तो fatty acids भी बनेंगे यानि यह substance energy production के useful है इनका इनका use कहां किया जाता है for the purpose of energy production तो इनको ले जाना है हर cell के पास जहाँ जहाँ energy produce हो रहे हैं जहां जहां cellular respiration हो रहा है तो वहां जाकर यह glucose commonly जो है glucose जो है energy production में help करता है तो इस तरह से circulatory system useful है for the production of energy क्योंकि बिना circulation के glucose तो किसी site को जाएगा नहीं अकर glucose वहां जाएगा तो वहां energy produce करने के लिए कोई source नहीं होगा तो इस तरह से circulatory system involved है in the process of energy production तो इन सारी processes को controlled manner में किस तरह से operate किया जाता है हमें पता है कि हमारे पास control and coordination type की हमने पिछले साल पढ़ा था control and coordination manner में सबको operate किया जाता है तो सारी की सारी processes कौनसी कौनसी कहेंगे हम यानि कि respiration process है उसके बाद digestion भी operate किया जाता है continuously वहां पर जो glucose बनेगा उसको blood में dump किया जाएगा blood में dump करने के बाद वहां से flow करना यानि कि circulatory system का function आ गया मान लीजिए कि उस blood में कोई toxic या waste material है तो उसको थे हमारे कुछ सवान और उनके जवाब तो इस chapter के starting में यह जो questions दिये गए है तो इनके answers भी आपके notebook में होने चाहिए आप लिख लेना यह सब जो मैंने आपको बताये हैं सारे के सारे तो चलते आब हमारे इस main topic जो की life processes in living organism में तो जैसा कि बताया गया है life processes होती है body body में किसी भी organism बहुत सारे processes होते हैं तो basically हमें यहां देखना है respiration के बारे में यहां पर हम देखेंगे respiration respiration के जो types मैंने बताये थे external as well as internal type का respiration होता है तो वह कैसे होता है कहां operate किया जाता है respiration क्या सिर्फ हवा यानि कि oxygen लेना और co2 छोड़ना इतने तक कि सीमित है या तो फिर उस oxygen की help से और भी कुछ काम होते हैं हमारे शरीर में वह भी हमें इस चाप्टर में देखना है तो हम मान लिजे कोई भी substance खाते है तो उसका purpose होता है कि हमें energy मिले चा चाहे वह fat हो यानि कि लिपीर्स हो चाहे वह क्यों ना alcohol क्यों ना हो या protein क्यों ना हो तो इन सारे के सारे जो substance होते हैं तो इस सब के सब हमें energy produce करने के लिए useful होते हैं यह हम जिस form में कंजूम करेंगे उसी से हम energy produce करते हैं तो कभी-कभी होता क्या है कि glucose का form अगर हमारे body मे कम पढ़ रहा है तो हमारे अंदर जो cellular respiration होता है वहाँ पर कभी-कभी amino acids की help से भी glucose बनाया जाता है that is the process of gluconeogenesis ऐसे बहुत सारे processes होते हैं तो हम इस चाप्टर में respiration के बारे में पढ़ने वाले हैं जो कि हम अगले next वीडियो में हम उसके बारे में जानकरी लेहने वाले है तो इसको फिर से एक बर आप notebook में note down कर लीजे हां और अगर आपको इस आज के जो class हुई है हमारी थोड़ी सी different kind कहे कर बोलिए कि हमने हिंदी में जो try किया है अगर आपको इस language की वज़े से कुछ points समझ में नहीं आ रहे हैं तो आप हमारे group पर बोल दीजे हम फिर से हमारे महराथी में record की कर देंगे तो अगर हिंदी में समझ में आ रहा है तो कोई बात में हम continue कर देंगे तुम लोग बोर ना हो इसी वज़े से हमने ये कुछ अलग try किया है ताकि आपको वीडियो देखने में कोई दिक्कत नहीं हो ओके थेंक्यू